अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अली है, क्या हाल चाल दोस्तों। और अक्टूबर एंड हो रहा है, लास्ट मंडे है अक्टूबर का। Welcome to new episode of Tech Bolchaal। बहुत सारी अपडेट आ रही हैं, साल भी एंड होने जा रहा है भाई, कुछ फ्लैगशिप सीरीज लॉन्च होने वाली हैं Xiaomi की तरफ से भी, OnePlus की तरफ से भी, Realme की तरफ से भी। बट इतना नहीं दोस्तों, लोकल पाकिस्तानी मार्केट को लेकर भी कुछ अपडेट आ रही हैं, कुछ कोई ब्रांड क्रॉस कर रहा है, नंबर वन पर आ रहा है, सेल्स ऑन मैन्युफैक्चरिंग में कोई नीचे जा रहा है। तो सारी चीज़ें आज की टेक बोलचाल में हम कवर करने वाले हैं। वीडियो को आपने एंड तक देखना है, पसंद आती है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब के साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। अब मैं आपको ज्यादा बोर नहीं करता, वीडियो शुरू करते हैं। वेल दोस्तों, सबसे पहले टेक बोलचाल की बात करें तो लोकल पाकिस्तानी मार्केट को लेकर है, सितंबर की एक रिपोर्ट सामने आई है जिसमें लास्ट ईयर की जो मैन्युफैक्चरिंग है उससे आज की जो 2024 की मैन्युफैक्चरिंग है उसके अंदर 74% लोकल मैन्युफैक्चरिंग और लोकल असेंबली वाले फ़ोन्स के अंदर इंप्रूवमेंट नज़र आई है, जिसमें से 61% के अराउंड स्मार्टफोन है, 39% के अराउंड जो है ना, ये वैसे 74% का 100% बता रहा हूँ मैं आपको, 34% के अराउंड जो है ना वो आज भी टू जी फीचर फ़ोन जो है वो Pakistan में असेंबल हो रहे हैं। लेकिन डेंजरस नंबर क्या है, क्योंकि इस नंबर में ये 2024 के सितंबर में सबसे ज़्यादा फ़ोन मैन्युफैक्चर हुए हैं और टॉप ऑफ द लाइन है इन्फिनिक्स। ऑब्वियसली इनकी हॉट सीरीज़ आ रही थी, नोट ज़ीरो फोर्टी सीरीज़ आ रही थी, तो यहाँ पर इन्होंने काफ़ी बड़ा नंबर अचीव किया है। और उसके बाद इनको फॉलो अप करता है वीगोटेल, जिसने 2.43 मिलियन यूनिट्स बनाए हैं। वीवो है, फिर टेक्नो है, टेक्नो ने कंट्रीब्यूट किया है 2.13 मिलियन और 203 मिलियन टेक्नो के हैं, 213 आपको वीवो के जो है ना फिगर मिलेगा। आप इसमें Xiaomi आता है 1.89 मिलियन से और Realme आता है 1.35 मिलियन के लोकल असेंबली यूनिट्स में। इसमें G5 Samsung का जो शेयर है वो 1% से भी नीचे है, 0.9% हमें सैमसंग का शेयर देखने को मिल रहा है। तो दिस इज अलार्मिंग सिचुएशन कि Transsion holding, Infinix, Tecno, itel को आप देखोगे बहुत बड़ी ग्रिप कर चुके हैं पाकिस्तानी मार्केट में, क्योंकि पाकिस्तानी मार्केट में एक मिड रेंज या मिड अपर रेंज का बायर ज़्यादा है और they have only choice in Infinix, Tecno. Redmi ने इस साल के स्टार्ट में ही नोट नोट 13 सीरीज जब लॉन्च की थी तभी बिजनेस जनरेट कर लिया था, तो अभी रेडमी का जो है ना वो असल में जो ईयर स्टार्ट होगा ना वो होगा जाके जनवरी में। बट भाई hats off to those Transsion holding जिन्होंने अपनी इतने यूनिट्स Pakistan में असेंबल किए हैं। और Pakistan में ऑब्वियसली यहाँ पर थोड़ा सा बिजनेस भी जनरेट हुआ है, बट कन्फ्यूजन भी उतनी क्रिएट हुई है। आप बताइएगा कि what do you like, Samsung को भी सोचना चाहिए कि नहीं सोचना चाहिए? Do let me know in comment section. और अगली खबर वीवो की तरफ से है भाई, Vivo V40e launch हो चुका है एक लाख रुपए की रिटेल प्राइस में। आई थिंक इनको प्राइस के बारे में सोचना चाहिए ब्रांड को, बिकॉज राइट नाउ इनका V30, V30e, even though मैंने X80 भी मार्केट में देखे आज भी बॉक्स पैक पड़े हुए हैं, सेल्स उस तरीके से नहीं है, प्राइस सेगमेंट्स इन्होंने बहुत तेज़ी से चेंज किए हैं। हालांकि V30e वॉज कि भी 85 में लॉन्च हुआ है तो चलो उस रेंज के अंदर एक अच्छा फ़ोन था, बट ये 1 लाख रुपए की रेंज के अंदर बहुत से ऐसे फ़ोन्स ऑलरेडी मार्केट में बिक रहे हैं जो कि इसको थोड़ा सा कम्पीट करते हैं। बहरहाल ये फ़ोन अभी मार्केट में ना विद इन अ 4 डेज आपको स्टॉक मिलेगा V30e का। 1 लाख रुपए रिटेल प्राइस है, डिस्काउंट आई थिंक डाल के कोई नब्बे हज़ार रुपये का मार्केट में बिक रहा होगा, क्योंकि दस पंद्रह हज़ार रुपये वीवो हमेशा से अपने ना डीलर्स का ख्याल करता है, इसी वजह से इनकी चीज़ें महंगी होती हैं, तो डीलर्स को प्रॉफिट ज़्यादा देता है। But you have to wait, phone market में आ जाए तो देन वील कवर और उसको देखेंगे कि, कि फ़ोन कैसा है कैसा नहीं, इसको कंपेयर करके देखेंगे। वैसे V40e को अगर किसी फ़ोन से कंपेयर भी करना चाहो do let me know in comment section, I will try my best कि वो कंपैरिजन भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूं। और ये खबर भाई रियलमी की तरफ से, और रियलमी की यूआई की अपडेट आने वाली है विद एंड्रॉइड 15, रियलमी यूआई 6.0 और एंड्रॉइड 15 की जो रोल आउट्स हैं वो 15 नवंबर से स्टार्ट हो जाएंगे। कुछ एआई फीचर्स भी ऐड कर दिए हैं, ऑब्वियसली एंड्रॉइड 15 की अपडेट है, बट भाई पहले 3 मंथ्स के अंदर कुछ जीटी सीरीज के फ़ोन हैं और कुछ आपको रियलमी 13 प्लस सीरीज के फ़ोन में मिलेगी। दैट मीन जो पाकिस्तान में रियलमी 13 प्लस आएगा उसमें फौरन से एंड्रॉइड 15 की अपडेट होगी, या probably out of the box भी मिल जाए आपको रियलमी यूआई 6.0 के साथ और साथ साथ एंड्रॉइड 15 के साथ। बट भाई 6 मंथ्स बाद आपको रियलमी 12 प्लस जैसे फ़ोन्स के ऊपर जो है ना वो ये रोल आउट होती हुई मिलेगी। तो यस, रियलमी का एक बड़ा लॉन्च इवेंट भी आने वाला है, क्योंकि अगली खबर भी इसी बारे में है। रियलमी अपनी GT7 सीरीज को ग्लोबली लॉन्च करने जा रहा है और ये लॉन्च होने वाली है मलेशिया में, 18 से 20 तारीख बताई जा रही है। एंड रियलमी वॉज क्लेमिंग, मतलब हमने जो एट जेन एलीट वाला इवेंट देखा ना तो वहां पर ये क्लेम था कि मैं पहले मैं पहले मैं पहले, बट फिलहाल Realme GT 7 जो 7 प्रो है इसके कुछ टीजर्स भी चल रहे हैं। अनडाउटली डिज़ाइन को इंप्रूव किया गया है, काफ़ी सारी चीज़ों को बेहतर किया गया है, बट जब फ़ोन को एक्सपीरियंस करेंगे तब बताएंगे। But GT 7 series globally launch हो रही है अराउंड कुछ 18 से 20 तारीख के अंदर ये ग्लोबल लॉन्च होगा मलेशिया में। और उसके बाद पाकिस्तानी मार्केट की कुछ खबर मेरे पास है रियलमी को लेके। रियलमी 13 प्लस बहुत जल्दी आने वाला है, it will be around mid of November. और रियलमी 13 प्लस ही फिलहाल आ रहा है, ना रियलमी 13 की कंफर्मेशन है ना 13 प्रो प्लस की है। फिलहाल वो डायमेंसिटी 7300 वाला जो है ना हार्डवेयर वो वाला फ़ोन है, 90 एफ पी एस गेमिंग है, बाकी सारी चीज़ें हम एक्सपीरियंस करेंगे। तो रियलमी 13 प्लस भी आ रहा है। और रियलमी की लास्ट अपडेट मेरे पास ये है, Realme GT 6 recently launch हुआ और पहले ही घंटे में भी आउट ऑफ स्टॉक हो गया। और अब हमारी वीडियो के नीचे कमेंट आ रहे हैं कब रीस्टॉक होगा, तो अब मुझे ये खबर मिली है कि इसी वीक के अंदर दराज पर अगेन एक्सक्लूसिवली भी हो रहा है, लेकिन मार्केट में थोड़ा सर्वे करने के बाद पता लगा कि मार्केट में भी, ऑफलाइन मार्केट में भी प्रोबेबली स्टॉक आए। And this will be a last shipment of Realme GT 6 जो कि 1.5 लाख की रिटेल प्राइस में सोलह पाँच सौ बारह वाला वेरिएंट लॉन्च किया गया है। ये लास्ट वीक होगा, इसके बाद प्रोबेबली आपको शिपमेंट ना मिले। तो अगर आप प्लान रख रहे हो Realme GT 6 के रीस्टॉक होने का तो गेट रेडी, कमेटी शमेटी कर लो, गुल्ले गुल्ले तोड़ लो, गलक में से पैसे निकाल लो, क्योंकि आपका फ़ोन उसके बाद शायद आपको GT 6 ना मिले। अब यहाँ भाई रियलमी की खबर के अंदर एक और इंटीग्रेशन कर देते हैं कि भाई रियलमी की जो GT 7 series China launch है ना वो 4 नवंबर को होने वाली है। और वही मतलब पहला तो Xiaomi का 15 ही हो गया ना एट, एट एलीट के साथ, बट आपको और भी फ़ोन मिलेंगे 8 एलीट के साथ। और वही स्नैपड्रैगन 8 एलीट काफ़ी फड्डा चल रहा है सारे ब्रांड्स के अंदर।
मैं पहले मैं पहले वो वर्ल्ड फर्स्ट वर्ल्ड सेकंड ये सीन भाई इस सीन से बेहतर प्रोडक्ट के ऊपर काम करना। बट भाई ये क्रेडिट जाता है इस दफ़ा Xiaomi को, क्योंकि ऑलरेडी वी डिस्कस्ड अबाउट कि भी एट जेन एलीट जो होगा, सॉरी एट एलीट जो होगा वो किस फोन में पहले मिलेगा। तो फाइनली उनतीस अक्टूबर की डेट सामने आ गई है Xiaomi 15 सीरीज जो कि चाइना में लॉन्च हो रही है। 15 और 15 pro launch हो रहा है और प्रो की बैटरी साइज बड़ी कर दी है, 6100 एम एच कर दी गई है। बाकी आपको स्पेसिफिकेशन जब ये लॉन्च होगा ना, बट एट एलीट मिलेगा हार्डवेयर आपको। बाकी जब लॉन्च होंगे तब हम आपको बताएंगे। एल टी पी पैनल बताया जा रहा है, optical stabilization with Leica collaboration या सिमिलेक्स लेंस वाली सीन जो है ना वो आपको इनके अंदर देखने को मिलेंगे। But this credit is goes to Xiaomi. Xiaomi will be a first, Xiaomi 15 series will be a first phone with Snapdragon eight Elite. Let's see बाकी क्या चीज़ें बनती हैं क्या नहीं। और भाई इतना नहीं, Xiaomi के 15 सीरीज़ के साथ Xiaomi तकरीबन 16 प्रोडक्ट्स जिसमें बैंड्स हैं, वॉचेस हैं, टैबलेट भी हो सकता है, इस तरह की प्रोडक्ट्स भी जो है ना वो चाइना की मार्केट में कल की डेट बनेगी। वैसे आज 28 तारीख को ये अपडेट हो रही है वीडियो, तो आपको देखने को मिल सकता है। और Xiaomi की बात की तो लोकल Pakistan से भी कुछ खबरें ले लेते हैं। बट Xiaomi के छोटे से छोटे भाई की तरफ से, छोटा भाई है Redmi, उससे छोटा भाई है Poco, और Poco Pakistan में फाइनली लोकल असेंबल, जैसे मैंने प्रिडिक्ट किया था कुछ अरसा पहले, को लिटरली को 15-20 दिन पहले की टेक बोलचाल में बताया था, Poco is coming back. Poco अभी मिड रेंज सेगमेंट का या बजट रेंज सेगमेंट का फोन ला रहा है। Poco C75 करके मॉडल होगा, which is the same rebranded phone of Redmi 14C। वही आपको 120 हर्ट्ज का डिस्प्ले, नॉच, MediaTek Helio G81 वाला हार्डवेयर मिलेगा। बट let's see price क्या रखते हैं। और ये नवंबर के पहले वीक में पाकिस्तानी मार्केट में लॉन्च हो सकता है, तो जब आएगा तब ज़रूर कवर करेंगे। और नवंबर के पहले वीक में आपको Xiaomi की तरफ से या Poco की तरफ से यही प्रोडक्ट मिलेगी। और अपनी अगली खबर की बात करें तो OnePlus 13 चाइना की मार्केट में उनतीस या इकतीस अक्टूबर को लॉन्च हो रहा है, जो अभी कंफर्मेशन है। छह हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी, अब मतलब फ्लैगशिप फोन्स के अंदर भी बड़ी बैटरियां लगा दी। फाइनली ब्रांड हैज रियलाइज कि जितने हार्डवेयर के अंदर हम लोग इंप्रूवमेंट कर रहे हैं उनके लिए बड़ी बैटरी बैकअप रिक्वायर्ड होती है। तो येस, फ्लैगशिप फोन्स के अंदर अब छः हज़ार, साढ़े छः हज़ार इस तरह की एम एच बैटरी डालनी शुरू कर दी है। तो OnePlus 13 का साथ ही ग्लोबल लॉन्च भी प्रिडिक्ट कर दिया गया है, कुछ सर्टिफिकेशन सामने आई है। और OnePlus 13 जैन के पहले वीक में ये स्पॉट हुआ है, कुछ बेंच, गीक बेंच स्कोर्स हैं या कुछ सर्टिफिकेशन होती हैं उनके ऊपर, तो आपको जनवरी के पहले वीक में ग्लोबल लॉन्च OnePlus 13 का भी देखने को मिल सकता है। लास्ट नॉट द लीस्ट, ये खबर इन्फिनिक्स, वाकई भाई इन्फिनिक्स ने जो प्रोडक्शन Pakistan में बना ली है ना अपनी, या अपनी जो ग्रिप बना ली है, स्टॉक अवेलेबिलिटी, ऑल्दो आजकल मार्केट कंफ्यूज है, बाय कर नहीं रही, लेकिन इन्फिनिक्स की नोट सीरीज के अगर आप फैन हैं तो इस दफ़ा इन्फिनिक्स की नोट सीरीज के अंदर बहुत सारे मॉडल ऐड होने वाले हैं।
और अब नोट सीरीज भी प्रॉबेबली आपको जनवरी में ग्लोबल मार्केट में मिले, क्योंकि ये कुछ सर्टिफिकेशन सामने आई है। और याद रहे, जब मैं सर्टिफिकेशन की बात करता हूँ या कोई भी रिव्यूअर जब सर्टिफिकेशन की बात करता है तो ऑलमोस्ट प्रोडक्ट आने को तैयार होती है तो दो ढाई तीन महीने के अंदर वो प्रोडक्ट मार्केट में आ रही होती है। तो इन्फिनिक्स की नोट 50 सामने आ गई है। यहाँ नोट 50 बताया जा रहा है, नोट 50 प्रो बताया जा रहा है, प्रो प्लस बताया जा रहा है और एक और वेरिएंट है नोट 50X करके जो सामने आ रहा है। ये चार मॉडल्स जो है वो सर्टिफाइड हुए हैं, इनके मॉडल नंबर जो इन्फिनिक्स के होते हैं वो सामने आ चुके हैं, बट अभी स्पेसिफिकेशन नहीं कंफर्म्ड। बट अभी ये लग रहा है कि इन्फिनिक्स अपने जो प्रो प्लस वेरिएंट होंगे या जो प्रो वेरिएंट होंगे उनके अंदर सिर्फ 5G hardware लाएगा, वो 4G legacy इसको छोड़नी पड़ेगी, क्योंकि राइट now G hundred के बाद मुझे नहीं लगता कि इसको जी टू हंड्रेड भी कर दें, जी फाइव हंड्रेड भी कर दें तो कोई ना कोई इंप्रूवमेंट नजर आएगी। एटलीस्ट अब हार्डवेयर जो है वो अच्छे देने पड़ेंगे, हार्डवेयर को इंप्रूव करना पड़ेगा। बट let's see Infinix क्या करता है। नोट 50 सीरीज सामने आ रही है, ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन भी सामने आ रही है भाई। फिलहाल तो देखते हैं कर्व स्क्रीन कितने फ़ोन आते हैं या फ्लैट स्क्रीन में कितने फ़ोन आते हैं। वैसे रिसेंटली इन्फिनिक्स ने अपनी हॉट सीरीज के अंदर भी बहुत सारे मॉडल लॉन्च किए हैं, हमने भी सिर्फ दो ही कवर किए। आप मजीद कवर करवाना चाहते हैं तो do let me in comment section बताएं कि हॉट 50 प्रो को कवर किया जाए या हॉट 50 को कवर किया जाए। वैसे भी अनबॉक्सिंग भी हमने डाली है टेक्नो स्पार्क स्पार्क 30 जो चालीस हज़ार रुपये से नीचे आता है, उसको ज़रूर वॉच कर लीजिएगा। स्पेशल एडिशन है, वहीं पर इन्फिनिक्स अपने नॉर्मल एडिशन से कम्पीट कर रहा है, तो इनको किन किन फ़ोन से कंपेरिजन करना चाहिए किन से नहीं। आते हैं बेस्ट डील जो कि हम टेक बोल चाल बता रहे हैं। एक दिन वेट कर लो, <laughs> ये आज मंडे है, ये वीडियो अपलोड हो रही है, कल हम जो ट्यूसडे होगा ट्वेंटी नाइन्थ अक्टूबर होगा, उसके अंदर चालीस हज़ार रुपये से पचास हज़ार रुपये की रेंज के अंदर right now which phone should you buy in November और दिसंबर, इसी टॉपिक पर बात हो रही है। तो वो बेस्ट डील आपको उसमें हम बता देंगे। पाँच से सात फ़ोन में हमने निकाले हैं, चिंदी चिंदी से चोरी चोरी <laughs> चुन चुन के निकाले हैं, वो हम आपको इंशाअल्लाह ताला बता देंगे। सो आज की वीडियो में इतना ही, मुलाकात होगी नई वीडियो में किसी नई अनबॉक्सिंग, किसी नए रिव्यू, किसी नए कंपैरिजन के साथ। तब तक मुझे दें इजाज़त। मैं हूं लिबास MASTECH से, Pakistan पाइंदाबाद, अल्लाह हाफिज़।